साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पेकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पेकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पेकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है यह पेकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का है पेकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पेकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पेकेज हमारे कुटिर उद्योक, गरह उद्योक, हमारे लगू मंजोले उद्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है, जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पेकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं, देश के उस किसान के लिए हैं, जो हर सिती, हर मौसम में देश वाश्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है ये आर्थिक पेकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है, जो इमानदारी से टेक्ष देता है, देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारतिय उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्तमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्दमन आधार मोबाइल जे ए एम जैम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है नई उंचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में कृशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सरर और स्पस्ट नियम कानूं उत्तम इंफास्ट्रक्टर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सीच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिस्तितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्षन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं ठेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है, जाक किया है, ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आर्ति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक छेत्र से हो या संगटिक से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संकट में हमें लोकल मैनुफैक्टरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है, संकट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंड्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने, उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया, तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए, इसलिए आज से हर भारतवासी को, अपने लोकल के लिए वोकल बनना है, लोकल के लिए वोकल बनना है, न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिदने हैं, बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है, मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है, आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती, कि मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है, मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूँ, याद करता हूँ, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आगरे किया था, ये भी कहा था कि देश के हैंडलूम वरकर्स को सपोर्ट करें, आप देखिए, बहुती कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स तर पर पहुँच गई, इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया, बहुत छोटा सा प्रयास्ता, लेकिन प्रणाम मिला, बहुत अच्छा प्रणाम मिला, साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं, कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा, लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते, कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए, हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे, लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे, इसलिए लोगडाउन का चौथा चरान, लोगडाउन फोर, पूरी तरह, नए रंग रूप वाला होगा, नए नियमों वाला होगा, राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं, उनके आधार पर, लोगडाउन फोर, इससे जुड़ी जानकारी भी आपको, अठारा मैसे पहले दी जाएगे, मुझे पूरा भरोसा है, कि नियमों का पालन करते विये हैं, हम करोना से लड़ेंगे भी, और आगे भी बढ़ेंगे, साथियों, हमारे यहां कहा गया है, सर्वम आत्म वशम सुखम, अर्थात, जो हमारे वश में हैं, जो हमारे नियंत्रण में हैं, वही सुख है, आत्म निर्भरता, हमें सुख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है, 21 वी सदी, भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व, आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा, इस दाइत्व को 130 करोर देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी, आत्म निर्भर भारत का ये यूग, हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा, नूतन परव भी होगा, अब एक नई प्राण शक्ति, नई संकल्प सक्ति, उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है, जब आचार, विचार, कर्तब्य भाव से सराबोर हो, कर्मडता की पराकाष्टा हो, कौशल्य की पूजी हो, तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है? हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं, हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे, इस संकल्प के साथ, इस विश्वास के साथ, मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ, आप अपने स्वास्थ का, अपने परिवार, अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए, बहुत-बहुत धन्यवाद,